हेलो फ्रेंड्स मैं अनीता स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही यमी उपास में खाने वाला साबुदानी की खिच्डी जो बहुत ही खिली-खिली बनती है अगर मेरे ट्रिक से आप बनाएंगे तो आपकी खिच्डी कभी भी गिली नहीं हो बड़ा बरतन ले लिए है और उसमें डाल रही हूं यह एक बाउल साबुदाना जितना आपको साबुदानी की खिच्डी बनाना हो फुसी साब से आप ले सकते हैं इसे हम दो पानी अच्छे से दो लेंगे साबु दाने को मैंने अच्छे से दो पानी दो लिया है, कि साबु दाने में का जो स्टार्च हो निकल जा है अब उसमें मैं डाल रही हूँ पानी, पानी हमें इतना डालना है कि साबु दाना जहां है उसी लेबल से थूड़ा सा उपर आज चाहिए, आप देख सकते हैं अब इतना पानी ढालके इसे हम 6-7 घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे या ओवरनाइट भी रख सकते हैं तो अब इसे हम भीगने देते हैं देखिए ओवरनाइट साभुदाने को बिढा जैने के बार यह अची तरह से फूर गया हैं बहुत ही खीले-खीले हो गया है ऐसे अगर हम इसे मसल के देखिए तो पूरी तरह से यह मैश हो जा रहा है सामू दाना बहुत अच्छी तरह से फूग गया है और इक दम बर बर जैसा भी हो गया है एक एक सामू दाना अलग हो चुपा है तो चलिए अब हम सामू दाने के खिचरी बना लेते हैं sagtag gained की खिचरी बनाएं के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक मैने मिक्सी जाल ले लिया है उसमें हम डालेंगे एक मैने इबाउल ये ड्राय रोस सेंगदाना है मुंफली इसे मैंने ड्राय रोस करके रख लिया था इसे ले रही हूँ ये चिलके के साथ हमें लेना है और ये भी आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं कितना आपको पतन हो तो ये डाल रही हूँ मैं उसी के साथ डाल दी हूँ ये 6-7 भरी मिर्च ये भी आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं इसे डाल रही हो, फिर एक चम्मत जीरा, इसे डाल के हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, थोड़ा सा दरदरा ही पीस के लेंगे, देखें, इसे मैंने पीस लिया है, ऐसे ही इसे हमें ऐसे दरदरा पीस लेना है, इसमें मिर्ची, जीरा से अच्छे से पीसा रहा है, चलिए खिच हम नॉमल कड़ाई में भी अच्छा खिले खिले साबुदानी खिचली बना सकते हैं तो इसमें मैं आप डाल रहे हूं तेल चार चमस के करीब तेल डाल रहे हूं तेल गरम हो जाने के बाद फिर हम फ्रेल को इद्दम लोग कर देंगे और डायरेक्ट हमें इसमें साबुदाना डाल देना है अबुदाने के हिसाथ जो हमने खिल के सेंग दाना मिक्ची और दीडा रखा है इसे डाल देंगे तो आप चाहें तो नॉमल नमक जाल सकते हैं इसे डालके अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत ही जल्दी और बहुत ही देश्टी ये साबू दाने की किचड़ी बन जाती है आप देख सकते हैं बहुत ही खिला खिला बन आ रहे सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसे हम ढख के ब्लो टू मेडियम फ्लेम पे ही इसे हम दो से तीन मिनट कुख करेंगे दो से तीन मिनट के बाद देखिए हमारे साबू दाने की किचड़ी रेडे हो गई है इसे एक बाद फोड़ा सा फिर से चारू दरफ से चला देंगे अच्छी बहुत ही खिला खिला बना है एक एक दाने अलग हो रहे हैं सादु ताने के तो इस तरह से आप बनाएंगे तो आपके सादु दाने के ठिकड़ी कभी भी गिली नहीं होगी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम अब गैस बन कर देते हैं और प्रेटिंग कर लेते हैं रेडी है हमारा सादु दाने की किट्वी मैंने उपर से थोड़े से इंग डाने और डाल दिये हैं क्योंकि मुझे पसंद है अगर आपको पसंद हो तो आप उपर से डालें यहं तो रेडी हो जयती है हमारी फिस्पर हमारी फिस्पर की जारूर बनाएं तो प्लीज आप जरूर ठ्राई करना और मुझे जरूर बताना की आपको कैसा क्या लगी ऐसे लगी थेंक यूऑ अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलना साथी साथ बेल कावे बटन जरूर दबा देना जिससे मेरी लेक्टेस आने माले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आ को में सके थैंक यू फॉर वचिंग माय वीडियो